दोस्तों बात करें तो यह है Acer का Swift 3 laptop लेकर पता है इस laptop की यहाँ पे खास बात क्या है वो यह है कि सबसे अफोरडेबल इंटेल एवो प्लेटफॉर्म वाले laptop है यह अपने से सुना इंटेल के एवो प्लेटफॉर्म के साथ मिलेवाल सबसे असता laptop है जो इवन आपको बिलो 65,000 में भी मार्केट के अंदर देखने का मिल सकता है और यह चीज इस laptop काफी खास बना देती है क्योंकि जिनरल ही हमने देखा है इंटेल एवो प्लेटफॉर्म की और क्या खास चीज मिल रही है और इसके बेनिफिट के किसी एक laptop के अंदर आपके next laptop में कोई होना चाहिए सब कुछ पता लगाएंगे वीडियो पूसे ना तो लाइक कर देना चैनल को यहां पर सबस्क्राइब कर देना तो दोसरी हमें में सबसे पहले बात करने वालों कि exactly लिए Intel Evo platform के जरूत यहां पे सर्फ इसली पड़ी क्योंकि market में thin and light laptop काफी जादा popular हो रहे हैं और जब thin and light laptop इत्ते जादा popular होते हैं तो उनके अंदर कभी आ जाती है ना कि performance अची नहीं मिल रही बैटरी चोटी मिल रही है बैटरी बैकप का में याने कि thin and light laptop मतले याना कि weak processor होगा चोटी बैटरी होगी अब यही सारे myths को burst करने के लिए Intel ने अपना Intel Evo platform बनाया बेसिकली बात किया तो Intel ने पिले प्रोजेक्ट Athena ता उसी खाई evolution किया और 11 Gen processor के साथ जो पूरा Evo platform का जो पूरे design किये ना वो काफी अच्छा है मैं मैं सिंपल सी language में समझा देता Intel Evo platform जब किसी भी laptop के अंदर introduce के जाता है तो कुछ sets होते हैं ऐसी चीज़े कुछ ऐसे features होते हैं जो आप मान के रखो कि आपको मिलेंगी मिलेंगे सबसे पहली चीज बैटरी पे अच्छी performance नॉर्मली हमने देखा है कि laptop जो रहते हैं वो प्लक करना पढ़ता है Windows laptop को charging से और बैटरी पर भी आपको अच्छी performance देखने को मिलें यह यानि की बैटरी पर आपको consistent responsiveness देखने को मिलें यह काफी अच्छा काम किया यानि कि आप कोई भी student हो या फिर office में काम करते हो हर जगे तो charging port available नहीं है ले जाके laptop को carry करना और चाहते हो हर वक्त आपको अच्छी performance मिल हाला कि यह जो कमाले SSD का भी होता है लेकिन आप processor का भी काफी important खेले क्योंकि हर SSD वाला laptop एक सेकंड से कम है sleep से wake तो नहीं होता है यह चीज़ तो मैंने देखियो और यह चीज़ आपने भी देखिया कोई SSD वाल laptop चला है यहाँ पर लेकन processor के अदर एक ऐसी चीज़ की गई है कि एक सेकंड से कम यानि की Windows laptop के अंदर हमने पहली ऐसी चीज़ देख नहीं थी कि अगर laptop अगर sleep position में और उस अगर में को open करना है तो वो एक सेकंड से कम पूर टायम में open हो जाए यह चीज़ यहाँ पर Intel Apple platform ने कर देखाई है और यह चीज़ मैं सच बता और यह चीज़ जादा लंबी बैटरी इंटल एवो में मिनीमम आपको 9 घंटे का बैटरी वैक अप मिलता है और इस लैप्टॉप में 14 आर्स का promise किया गया है लेकिन फिर भी 9 से 10 घंटे easily निकाला जा सकता है casual workload के अंदर वो काफी कची चीज़ है और charging के लिए भी बोला गया था है यहाँ कि 30 मिट्स में अगर आप चार्ज करेंगे तो 4 आर्स तक यहाँ पर इसे continuously यूज कर सकते हैं तो हां कुछ ऐसी चीज़े हैं इंप्लीमेंट की गई है इंटल के एवो प्लेटफॉर्म के अंदर यह चीज़ यहाँ इसे कफी ज्यादर स्पीशल बना देती है और सिर्फ ऐस वाला कोई भी लेटॉप ले रहे हैं आपके दिमाग से यह चीज़ पूरी तरीके से दूर हो जानी चाहिए कि यह प्रॉब्लम यहां लेटॉप में आ सकती है ऐसा हो सकता है आपको क्वालिटी ट्रक देखने को मिलेगा जिसके अंदर गैरेंटी होगी अच्छी पॉफरम को लेटॉप लेके अगर हम बात करें तो लगबक हर कम्नी जो है आपने व प्लेटाप बना रहे हैं लेक्र def whoever देल की और यह प्लेटी है का 1135G7 प्रोसेसर देखने को मिल रहा है जो कि Tiger Lake U series का आपको देखने को मिलता है यहाँ पर आपको 4 core से एक thread देखने को मिल रहा है यह 10NM की superfin technology पर बेस्ट है और इसकी maximum turbo frequency है वो है 4.2 GHz की अब बड़े बड़े नंबर तो हो गए लेकिन real world में performance यह कैसी रहेगी आप इसके अंदर जितनी भी आपके office के काम होते हैं वो सारे कर सकते हैं जितनी भी power point presentation, word document यह सारे चीज़े जितनी भी आपको करने हैं अच्छे से कर सकते हैं लेकिन अगर आपका coding वाला काम है, programming मगरा करनी है, C++, Python, Java में code लेकना है या Android Studio चलाना है वो यहाँ पर चला जा सकता है, उसके अंदर ही performance अच्छी provide करेगा इसी के साथ ही बात करें photo editing, video editing, यानि की जो productivity वाले जो task होते हैं वो वहाँ काफी अच्छे तरीके से करता है और इसलिए लोग thin and light laptop चूज़ करना पसंद करते हैं, जोकि thin and light laptop के अंदर problem नहीं होते हैं कि वो बल्की होगा, भारी होगा, वो thin होगा, पतला होगा, हलका होगा और आपके जितने भी काम होते हो अच्छे तरीके से चलाएगा on battery, ये काफी कच्छी चीज़े चलिए इसके कुछ benchmarks वगरा के बार में बात कर लें, तो यहाँ पर मैंने PC Mark 10 को run किया, उसका score देख सकते है, 3D Mark को run किया, उसका score है और Final Fantasy 15 के benchmark को run किया, इसी के साथ ही बात किया, तो यहाँ पर मैंने video editing को भी try किया, और video editing भी काफी अच्छा experience था है, यहाँ पर मैंस होते हैं, जिसके अदर Adobe के जो creative cloud के जो suits होते हो अच्छे तरीके से काम करते हैं, और यहाँ पर किसी को photo editing, video editing करना है, वो भी कर सकते हैं, यहाँ तक किसी को AutoCAD वगरा चलाना है, वो भी, और programming वगरा करनी है, वो भी, तो यह सब task में जो पर जरू अच्छे से काम करता लेकिन gaming का क्या, बात किया तो इस बार Intel ने Iris XC Graphics को यहाँ पर यूज किया है, अब Iris XC Graphics जब यूज की जाते हैं, तो performance में bump आता है, और यहाँ पर बात किया है तो जितने भी आपके rendering और 3D modeling के कुछ basic software होते हैं, जिससे designing के लिए AutoCAD, engineering काफी यूज करते हैं, वो हाला कि बात किया तो gaming laptop नहीं है, लेकिन फिर भी gaming casual level की perform की जा सकती है, और एक खास बात बता हो, Intel के processor जो Evo platform के साथ चीज देखने को मिल रही है, वो है Thunderbolt port, अब Thunderbolt 4 port यहाँ पे आपको देखने को लता है, और उसका सबसे बड़ा benefit पता है क्या है, यहाँ पे आप external 4K displays को connect कर सकते हैं, और 4K display कनेक्ट नहीं करता हो, तो external GPU को भी connect किया जा सकता है, Thunderbolt 4 port के साथ, bandwidth है इसमें 40 Giga Bits की, और उसके बाद यहाँ पे आप additional profits की performance एड़ करके desktop लेवल की, और desktop लेवल की gaming का यहाँ पे मजा ले सकते हैं, यह काफी अच्छा feature है, Thunderbolt 4 जो port आता है ना, वो मैं नहीं कि एक ऐसा port है, जो कि टाइप सी जैसा रिखता है, लेगन काफी जादा powerful है, यह Intel ने अपने laptops के लिए जब रिजर्व करके रखा ना, Thunderbolt 4 port, तो एक काफी चीज़ यहाँ पे देखने को मिल रही है, इसके साथ एक connectivity में यहाँ पको Bluetooth 5.1 है, और Intel का ही Wi-Fi 6 adapter देखने को मिलता है, नहीं कि Wi-Fi 6 है, जो कि आप high speed जो connectivity होती है, इंटरनेट की वो, हाला कि इसके लिए आप कोई Wi-Fi 6 enabled router चाहिए, लेगन अगर एक Wi-Fi 6 enabled router है आपके पास, और आपके पास एक high speed internet है, जैसे gigabit internet है, definitely Wi-Fi 6 का फायदा उठाके फिर आप gigabit speed का एक laptop के अंदर भी मजा ल मिल रहा है, और एक और USB 3.2 Gen 1 port देखने को मिल रहा है, जहाँ पर पावर का charging port देखने को मिलता है, इसके साथी एक USB Type-C जो की Thunderbolt 4 port के साथ है, HDMI 1.4 है, यहाँ पर आपको headphone jack भी देखने को मिल रहा है, और यहाँ पर आपको एक power port देखने हो रहा है, पावर पोर्ट से याद में तो कोई शकायत आपको देखने को नहीं मिलेगी, इसके साथी बात करें चार्जर की 65W का जो चार्जर होता है, वहाँ पर बॉक्स के अंदर देखने को मिल रहा है, यह नॉर्मल जो 3-pin वाला चार्जर होता है, वहाँ यहाँ पर, इसके साथी RAM जैब लैप्टप है, य देखने को मिल रहा है, जिसका जो resolution है, वह है 2-2-5-6-5-1-5-0-4-pixels, अब यह 3-2 display IPS पैनल के साथ है, colors काफी अच्छे, और display की quality काफी अच्छे, और एक glossy display यहाँ पर आपको देखने कोलता है, 3-2 का बस यहाँ पर एक छोटा से नुकसान यह होगा, कि जो वीडियो stereo speaker से थोड़े कम लगे, यहाँ पर जो laptop का keyboard मिलता है, वहाँ पर आपको backlighting देखने कोलती है, जो trackpad है, काफी बड़ा multiple gestures को यह support करता है, इसके साथी overall जो build है laptop की, वहाँ पर हलकास आपको plastic का touch देखने कोलता है, लेकिन वो भी सिफ श्याद इसलिए गया है, क्योंकि laptop के weight क देखने को मलता है, काफी अच्छे laptop पे एक हाथ से आप इसे carry कर सकते है, हाला कि थोड़ी बहुत metal यहाँ use हो जाती ही, तो एक छोटी सी हाँ बेटर चीज हो जाती है, और इसी के साथी extra security के लिहाँ पे fingerprint reader को भी दे रखा है, जिससे आप एक click करके unlock कर सकते है, हाला कि बात काफी अच्छी Intel का Evo platform मिल रहा है, बजट के अंदर, और देखा जाया तो Acer के laptop होते है, तो इसको आप किसी भी दुखान वगरे में जाकर touch and fill करके ले सकते हैं, और देख सकते है खोट रीयल लाइफ में कि performance कैसी मिल रही है, इवन अगर आपको believe नहीं होता कि sleep to wake functionality कैसी है यहाँ पर किसी भी Intel Evo laptop को अगर दुखान में जाकर try करेंगे तो आपको खुद पता चल जाएगा कि यह कितना कमाल का feature है, कि एक second से कम समय में जो laptop होता है, वो sleep से wake हो जाता है, तो देखा तो overall जो package वो यहाँ पर काफी सही देखने को मिल रहा है, हाला कि जो build वगरा रहत कमें से thunderbolt port 4 है, यहाँ पर आपको Wi-Fi 6 देखने को रहा है, तो यह काफी सही package है बना देता है, तो दूस्तों इस सारी कहानी होती है, यहाँ पर Acer Swift 3 के बारे में, इस लैप्टॉप यहाँ पर काफी सही लगा और Intel है वो platform के साथ आ रहा है, तो यह काफी कची चीज हो जाती यहाँ पर, बाइदावे, आप लोग का इस बारे में क्या ओपीनियान यह बात नीचे कमेंड़ मताँ, ना खूले वीडियो पसंद है तो लाइक करदेने, चनल को सब्स्क्रेब करदेने, थेंग और को वीडियो देखने की, मैं आवसल दो नेक्स्ट वेन बे, गुड़ ब